फ्रेंड आप देख सकते हैं हम जो एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और यहाँ से देखिए अब हम जो कि लेटेस्ट न्यूज़ में जो है एसएससी की जो न्यू वैकेंसी निकलती है, जो इसका नोटिफिकेशन निकलता है, वो सब यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ वाले ऑप्शन में हमें मिलता है। तो आप जब इस वेबसाइट पर आएंगे, इस पर आने के बाद देखिए फ्रेंड 24 नवंबर के डेट में यहाँ पे notice for constable GD, central arm police force और यहाँ पे आसाम राइफल और यहाँ पे एसएसएफ, सीएपीएफ, इन सभी की पोस्ट के लिए जो आवेदन स्टार्ट हो चुका है। नोटिफिकेशन यहाँ पे देखिए दे दिया गया है। अब फ्रेंड इसी नोटिफिकेशन में अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ ओपन होगा और इसमें जो आपको सारी डिटेल बताई गई है कि फॉर्म में हमें क्या-क्या चाहिए, फॉर्म कैसे फिल करना है, यहाँ पे कितनी age limit होनी चाहिए, कितनी फॉर्म की फीस लगेगी, आप सेंटर कहाँ कहाँ ले सकते हैं, किस किस syllabus से जो है आपका यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे, कितने नंबर का क्वेश्चन होगा, कितने नंबर माइनस मार्किंग होगा, तो वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। बाकी फ्रेंड इस पर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना दी है, आप उस वीडियो को देख करके भी अपना फॉर्म जो है स्टेप बाय स्टेप बारीकी से भर सकते हैं। एकदम मैंने भी बिल्कुल शुरू से किया है कि अगर आप रजिस्ट्रेशन भी नहीं किए तो आप रजिस्ट्रेशन भी देख करके कर सकते हैं, उसके बाद फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब फ्रेंड देखिए इस वाले पीडीएफ में सबसे पहले यहाँ पे देखिए बताया गया नोटिफिकेशन में कि 24 नवंबर के जारी किया गया है। इसकी official site H T T P S dot forward slash S S C dot N I C dot in इस तरह से है आपकी। अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप जो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, जो कि अभी हम उस पर ही थे। अब देखिए इस पर नीचे आने के बाद date of submission for online application, यानी कि 24 नवंबर से फॉर्म जो है फिल होना स्टार्ट हो गया है और ये 31 दिसंबर 2023 तक फॉर्म फिल होगा। और यहाँ पे देखिए लास्ट डेट जो है 31 दिसंबर है और यहाँ पे 11 बजे रात तक इसका डेट है। बाकी last date and time of making online fees payment, अगर आप फॉर्म को फिल कर लेते हैं आपका पेमेंट नहीं हो पाता तो आप उसको 1 जनवरी 2023 रात 11 बजे तक जो है इसका कंप्लीट जो है पेमेंट कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड अगर आपको फॉर्म में करेक्शन करना तो करेक्शन का डेट जो है हमारा 4 जनवरी 2023 से 6 जनवरी 2023 रात 11 बजे के बीच तक हम जो इसको करेक्शन भी कर सकते हैं। बाकी देखिए schedule of computer based examination, इसका जो एग्जाम होगा वो फरवरी और मार्च के बीच में होगा। यहाँ पे देखिए फरवरी एंड मार्च दिया गया, तो फरवरी से लेकर मार्च के बीच में जो है आपका एग्जाम चाहे जब हो सकता है। बाकी फ्रेंड आप इसको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे, इसकी और भी डिटेल हम आपको चेक करा देते हैं। आप फ्रेंड यहाँ पे देखेंगे, देखिए पे स्केल्स में हमें देखिए पे लेवल 3 में इसकी जो सैलरी है इतनी हमें इसके बीच में मिल सकती है। बाकी वैकेंसीज में आप देखेंगे यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों के लिए है, तो मेल में कैटेगरी वाइज भी है। फोर्स देखिए यहाँ पे B S F, C I S F, C R P F, S S B, जो जिसके जिसके लिए हमें यहाँ पे वैकेंसी निकली है उन सभी जो है यहाँ पोस्ट का नाम आ गया है। बाकी ओबीसी में बीएसएफ की कितनी है, एसटी में बीएसएफ की कितनी पोस्ट है, एससी में कितनी है और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में कितनी है, यहाँ पे जनरल ओबीसी जनरल के लिए कितनी है और टोटल पोस्ट यहाँ पे कितनी है, वो सब आपके सामने आ जाएंगी। देखिए यहाँ पे बीएसएफ में टोटल हमारी जो है 5211 पोस्ट जो है मेल के लिए है। बाकी सीआईएसएफ में 9913 है मेल के लिए। इसमें अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग पोस्ट इसमें बताया गया है। बाकी फीमेल में भी इसी तरह से आपको मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और किस पोस्ट के लिए आप फिल करना चाहते हैं, उसमें कितनी पोस्ट है उन सबको आप रीड करेंगे। और देखिए यहाँ पे टोटल में बताया गया है कि टोटल कितनी वैकेंसी कितने के लिए है। यहाँ पे छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस टोटल पोस्ट इसमें दी गई है और ये आगे इसमें जो है पोस्ट बढ़ भी सकती है, क्योंकि पिछली बार फॉर्म जो है कम निकला था, लेकिन जो है बाद में जाते जाते पचास हज़ार तक जो है पोस्ट की लिमिट हो गई थी, तो यहाँ पे पचास हज़ार तक पोस्ट जो है फिल हुआ था। तो इस इस साल भी यही हो सकता है। तो आप बस अपने लिए मेहनत कीजिए, आपका फॉर्म हंड्रेड परसेंट निकलेगा, आपको एक ही पोस्ट की ज़रूरत होगी। बाकी फ्रेंड हम इसको और नीचे आएंगे और इसको और भी डिटेल आपको चेक करा देते हैं। और फ्रेंड आप यहाँ पे देखेंगे age limit, age limit 18 से 23 साल आपकी एज होनी चाहिए और ये एज जो है 1 जनवरी 2024 को जो है आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए। मतलब 1 जनवरी 2024 को आपकी एज जो है 18 से कम ना होनी चाहिए और 23 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इस तरह से आप इसको देख लेंगे। बाकी देखिए कैटेगरी वाइज में एसटी और एससी के लिए एज में छूट दी गई है 5 साल के लिए, ओबीसी के लिए 3 साल की दी है, एक्स सर्विसमैन है, तो आप इन सबको यहाँ पे रीड करेंगे। बाकी हम और नीचे आएंगे और देखेंगे। और फ्रेंड यहाँ पे आप देखेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में इसमें बताया गया कि ए वैकेंसी जो है टेंथ पास के लिए है, आप किसी भी बोर्ड से किसी भी यूनिवर्सिटी से क्वालिफाई होने चाहिए। बाकी फ्रेंड देखेंगे अब एनसीसी के लिए बताया गया, आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट तो उसमें आपको कितनी छूट मिलेगी बताया गया। देखिए एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पे फाइव परसेंट आप मैक्सिमम मार्क ऑफ एग्जामिनेशन में छूट मिलेगी। बाकी एनसीसी बी है तो उसमें तीन परसेंट की मिलेगी। अगर एनसीसी ए है तो उसमें आपको जो है दो परसेंट की मिलेगी। तो अगर आपके पास एनसीसी है तो आपके लिए और भी अच्छा होगा। तो आपके पास कौन सी सर्टिफिकेट है उसके हिसाब से आपको जो है इसमें छूट मिल सकती है। और फिर यहाँ पे देखिए how to apply में बताया गया है कि हम फॉर्म को किस तरह से फिल करेंगे। देखिए इसकी ऑफिशियल साइट है, इस पर मैंने एक वीडियो बना दिया, उस वीडियो को देख करके भी आप आसानी से अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकी फोटो और सिग्नेचर का साइज़ क्या रखना है वो भी यहाँ पे बताया गया है। तो फोटो जो है फ्रेंड, फोटो की साइज़ जो हमें बीस के बी से पचास के बी के बीच में होनी चाहिए। और हमारा जो सिग्नेचर है, सिग्नेचर की साइज़ भी जो है दस के बी से जो है बीस के बी के बीच की होनी चाहिए। और फ्रेंड आपका फोटो जो है तीन महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान देना है, इसमें ये बताया गया है। बाकी फ्रेंड हम देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस है, एप्लीकेशन फ़ीस आपकी जो है हंड्रेड रुपीज़ लगेगी। और यहाँ पे कुछ कैटेगरीज वाइज यहाँ पे फीस जो है छूट दी गई है, उनकी फ़ीस नहीं लगेगी। तो आप इसको रीड कर लेंगे अच्छे से। और बिल पेमेंट करने के लिए आप यहाँ पे देखेंगे भीम यूपीआई से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, वीज़ा कार्ड से कर सकते हैं, मास्टर कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, किसी भी तरह पेमेंट गेटवे से आप जो इसका पेमेंट कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड यहाँ पे देखेंगे सेंटर्स ऑफ एग्जामिनेशन, तो आपके यहाँ पे अपने रीजन के हिसाब से आपको सेंटर सेलेक्ट करना होगा, जो कि आपका उसी सेंटर के बीच में आपका सेंटर किसी भी सिटी में आ सकता है, जैसे central region, CR Bihar and Uttar Pradesh. देखिए अगर आप इस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपका जो है सेंटर इस सिटी में आ सकता है, जो सिटी यहाँ पे शो की गई है। और यहाँ पे देखिए अंडमान निकोबार, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, इसके लिए जो है सिटी यहाँ पे एग्जाम सेंटर यहाँ पे दिया गया, तो इसके बीच में से आ सकता है। तो आप इन सबको रीड कर लेंगे और आपका जो है वैसे भी एसएससी का नियरेस्ट जो सेंटर होता है आपके पिन कोड से, आपके एड्रेस से, वही आपको मिलता है। तो आप इनको भी अच्छे से रीड कर लेंगे।
और फ्रेंड यहाँ पे देखिए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, इसमें बताया गया कि एग्जाम हमारा किस तरह से होगा। एग्जाम तो इसे ऑनलाइन ही होगा और जो है आपका एग्जाम 80 क्वेश्चंस का होगा, 80 क्वेश्चन का एग्जाम होगा और एक क्वेश्चन आपका जो है 2 नंबर का होगा, यानी कि आपका 80 क्वेश्चन है, 160 नंबर का जो टोटल आपका जो है मार्क बनेगा जिसमें से आपकी मेरिट बनेगी। और इसमें देखिए पार्ट ए में जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के लिए है 20 क्वेश्चन होगा जिसका जो है आपका मैक्सिमम मार्क्स 40 मार्क्स होगा। और यहाँ पे देखिए जनरल नॉलेज के लिए है, इसमें भी 20 क्वेश्चन होगा, मतलब 20-20 क्वेश्चन हमें आएंगे। और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है, इसमें 20 क्वेश्चन 40 नंबर का। और हिंदी या फिर इंग्लिश में कोई एक सब्जेक्ट से आएगा जो है 20 क्वेश्चन 40 नंबर का। टोटल जो है आपको 60 मिनट यानी एक घंटे का पेपर ऑनलाइन पेपर होगा। फ्रेंड टोटल नंबर आपका जो है 160 नंबर का होगा, उसी के हिसाब से आपका जो है कट ऑफ बनेगा। और फ्रेंड देखिए आप 13 नंबर वाले पीडीएफ में हमें जो है इसमें बताया गया कि जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग में से किस किस टॉपिक से जो है इसमें क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो आप यहाँ पे इन सभी को रीड कर लेंगे। इसके बाद देखिए इसमें ये सब टोटल बताया गया किस किस लेक्चर से आ सकता है, किस किस लेसन से आ सकता है, तो आप अगर पढ़े होंगे अच्छे से तो आपको सब पता होगा। और यहाँ पे देखिए जनरल नॉलेज में जो है सभी पॉइंट इसमें दिए गए हैं, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन इसमें आ सकता है। बाकी एलिमेंट्री मैथ्स में देखिए यहाँ पे बताया गया है computation of the whole number, decimal and factor fraction, और यहाँ पे रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स, इन सबसे आपको जो आ सकता है। हिंदी और इंग्लिश में candidates ability to understand basic English and Hindi, मतलब आपको बेसिक हिंदी और इंग्लिश जो है उसी के हिसाब से जो आपका क्वेश्चन बनेगा, आपका ज़्यादा टफ पेपर इसका नहीं होने वाला है। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपको इसमें कुछ बताया गया था। फिजिकल में देखिए फ्रेंड आप यहाँ पे देखेंगे आपका जो फिजिकल टेस्ट जब होगा, फिजिकल टेस्ट में आपको अगर मेल, मेल के लिए इसमें बताया गया है कि 24 मिनट में 5 किलोमीटर की इसमें दौड़ लगानी होगी। और उसी तरह यहाँ पे फीमेल के लिए जो है 8 मिनट में, आठ साढ़े आठ मिनट में 1600 मीटर की दौड़ लगानी है। बाकी आप नीचे आएंगे और इसमें देखिए हाइट और चेस्ट के लिए बताया गया है, तो हाइट में जो है मेल के लिए एक सौ सेट, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर मांगा गया है और फीमेल के जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मांगा गया है। बाकी फ्रेंड आप देखिए रिलैक्सेशन भी बताया गया है इसमें कि आप अगर किसी और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको उसमें जो है मेल के लिए एक सौ सत्तावन है, फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है। इसी तरह से आप इसको रीड करेंगे। आप देखिए कैंडिडेट, बाकी फ्रेंड आप यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में देखेंगे, यहाँ बताया गया जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, आसाम एंड लद्दाख से हैं, तो आप यहाँ पे मेल के लिए जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर। तो आप इसको पूरा रीड करेंगे तो आपको इसमें एज रिलैक्सेशन बताया गया है, बाकी हाइट में बताया गया है, फिजिकल टेस्ट में जो आपको छूट मिलेगी वो सब आपको आसानी से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड आपके हाइट के हिसाब से आपका जहाँ पे वेट मांगा जाएगा, तो आप इन सबको अच्छे से रीड करेंगे और अपना फॉर्म कंप्लीटली जो है फिल करेंगे। फ्रेंड ये छोटी जानकारी थी, आपको देना बहुत ज़रूरी था कि आपको कोई डाउट ना हो फॉर्म को फिल करने में, आप अच्छे से अपनी तैयारी कर सकें। बाकी फ्रेंड आप यहाँ पे देखिए इसमें बताया कि एग्जामिनेशन के समय आपको जो है कोई अपना एक आईडी प्रूफ लेकर के जाना है और उसके साथ दो पासपोर्ट साइज फोटो भी आपको लेके जाना है। और आईडी प्रूफ में आप यहाँ पे देखेंगे Photo ID proof having the date of birth, उस पर आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन होना चाहिए। आधार कार्ड ले सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड ले सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ले सकते हैं, पैन कार्ड, पासपोर्ट, तो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट होगा आप उसको जो है अपने पास रख लेंगे। तो फ्रेंड आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। अगर फ्रेंड आपको इसमें और भी कोई कन्फ्यूज़न है, कोई क्वेश्चन आपका है तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपको जो बताने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी जिस तरह से मैंने आपको दिखाया वही सब मेन टॉपिक्स है, वही सब आपको जो है अच्छे से ध्यान देना है और किस तरह से फॉर्म को फिल करना है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, अभी वीडियो के लास्ट में आपको जो वीडियो का लिंक मिलेगा, आप उस वीडियो को देख करके अपना जो कम्प्लीटली फॉर्म फिल कर सकते हैं। बहुत ही बारीकी से मैंने आपको उसमें समझाया है। सो फ्रेंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अपने इस चैनल पर हम इसी तरह के कंटेंट लाते रहते हैं। सो फ्रेंड मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।